हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय। Sadak Ne Khaa. बच्चों, सड़कों का उपयोग ध्यानपूर्वक करना चाहिए, इन्हें स्वच्छ रखना चाहिए। सड़कों पर चलते समय यातायात के नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। ट्रैफिक लाइट के ये रंग क्या संकेत करते हैं, लिखिए। बच्चों, नीचे तीन रंग दिए गए हैं, वह रंग ट्रैफिक लाइट के रंग हैं, लाल, हरा और पीला। यह हमें क्या संकेत देते हैं, आपको लिखना है। आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय। मैं सड़क हूँ, सभी को उसकी मंजिल तक पहुँचाना मेरा काम है। मेरे कई रूप हैं, कहीं मुझे तारकोल से बनाते हैं तो कहीं कंकड़, पत्थर, गिट्टी, मिट्टी से। कहीं मुझे बनाया नहीं जाता, मैं लोगों व पशुओं के आने जाने से बन जाती हूँ। मुझे रास्ता, पथ, राह, मार्ग, पगडंडी जैसे कई नामों से पहचाना जाता है। शहरों में मेरा रूप अलग होता है तो गांव में अलग। शहरों में लंबी चौड़ी बनाई जाती है। मुझसे कई गली और चौराहे जुड़ते हैं। इस प्रकार एक दूसरी शाखा से जुड़कर मानो मेरा जाल ही बन जाता है। मेरी यही इच्छा रहती है कि लोग मुझ पर चलकर आराम से अपनी मंजिल तक पहुंचें, किसी को कोई हानि ना हो। इसके लिए मुझ पर चलने के कुछ नियम बनाए गए हैं। जो लोग उनका ध्यान नहीं रखते, उनका पालन नहीं करते, वे दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं। मैं तुम्हें कुछ नियम बताती हूँ। मुझ पर चलते समय सदैव बाईं ओर ही चलना चाहिए। दाईं ओर चलोगे तो सामने से आने वाले से टकरा जाओगे। पैदल चलने वालों को मेरे दोनों ओर बने फुटपाथों पर ही चलना चाहिए। मेरे ठीक बीच में सफ़ेद रंग की विभाजक रेखा डालकर मुझे दो भागों में बांटा जाता है। एक भाग आने वालों के लिए, दूसरा जाने वालों के लिए। जब मुझे पार करना हो तो आधी दूरी तक दाईं ओर तथा आधी दूरी तक बाईं ओर देखकर चलते हुए पार करना चाहिए। बड़े शहरों में जहां मैं चौराहे से जुड़ती हूँ, वहां लाल, हरी व पीली बत्तियां होती हैं।
ये बत्तियाँ रुकने व चलने का संकेत करती हैं। जब अपनी तरफ़ लाल बत्ती हो तो रुक जाना चाहिए। हरी बत्ती होने पर ही चौराहा पार करना चाहिए। पीली बत्ती चलने की तैयारी या सावधानी से चलते रहने का संकेत देती है। पैदल चलने वालों को मुझ पर बनी काली सफ़ेद रंग की जेब्रा लाइन पर चलकर चौराहा पार करना चाहिए। मुझ पर कई संकेत बोर्ड लगे होते हैं। इन संकेतों से मेरे मोड़, चढ़ाई, टेढ़ा मेढ़ा होना, पुल होना आदि की जानकारी हो जाती है। इनको समझना ज़रूरी है। मैं सबके काम आती हूँ, पर लोग मुझे गंदा कर देते हैं। इससे मुझे बहुत दुख होता है। अपने घर का कूड़ा करकट, खाने पीने का सामान, कागज़, थैलियाँ या अन्य कोई कचरा मुझ पर फेंक देते हैं। इससे मैं गंदी हो जाती हूँ या मुझे लोग गंदी करते हैं। मुझे साफ़ रखना आपके हाथ में है। कचरा तो कचरा पात्र में डालना चाहिए। मेरा सौंदर्य पेड़ है। मेरे किनारे हरे भरे पेड़ लगाएँ तो मुझे खुशी होगी। देखा बच्चों, सड़क हमारे कितने काम आती है। सड़क हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाती है। सड़क को साफ़ रखना हमारा कर्तव्य है। अगर हम सड़क पर नियम के अनुसार नहीं चलेंगे तो दुर्घटना के शिकार हो जाएँगे। इस कहानी में सड़क की महत्वता के बारे में बताया गया है। सड़क पर तीन ट्रैफ़िक लाइट होते हैं। तीनों लाइट का हमें उपयोग करना चाहिए। जैसे भी यातायात के नियम बताए गए हैं, उसी प्रकार हमें सड़क पार करना चाहिए। बच्चों, सड़क को साफ़ रखना हमारा कर्तव्य है। हमने सीखा, सड़क पर चलते समय पूरी सावधानी रखनी चाहिए। सड़कों पर गंदगी नहीं फैलानी चाहिए। ये हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाते हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।